Average student, average Indian, average की कहीं पर भी बात होगी तो एवरेज का मतलब होता है बराबर। बराबर कैसे होता है? जितने भी सारे संसाधन है, सारे संसाधन इकट्ठे करेंगे और सारे संसाधनों को इकट्ठा करके और जितना टोटल था उससे भाग कर देंगे। जैसे पाँच आठ चार सात ये दे दिया तो हम इनको जोड़ लेंगे, सात और पाँच बारह और बारह चौबीस, और चार संख्याएँ हैं, चार से भाग कर देंगे तो औसत हो गया छह। सबके पास छह छह हो सकता है। ये यहाँ से दो इसको दे देगा तो ये रह गया छह, ये छह, और एक ये इसको दे देगा तो ये छह, ये भी छह, सब बराबर हो जाएँगे। औसत का मतलब सब बराबर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। कल एग्जाम है, मोटिवेट करो प्लीज। अभी आराम से फोन बंद करके सो जाओ, सुबह उठना, जाकर के पेपर देना। वर्मा जी को कल एग्जाम है, आज मोटिवेट करना है। आज मोटिवेट नहीं करना, आराम करना है। तो औसत निकालने का तरीका मैंने तुम लोगों को बता दिया। औसत का मतलब होता है बराबर, एवरेज। चलिए जी पढ़ेंगे। नीचे दी गई संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो जो ये संख्याएँ हैं इनको जोड़ लेंगे भाई हम। 12 और 13 25, 25 और 2 27, 27 और 7 34 और 3 37, 37 और 9 46 और 10 56। इसके बटे 1 2 3 4 5 6 7 8 बटे 8, तो औसत आया 7, बी सही उत्तर। जितनी संख्याएँ हैं, जितनी संख्याएँ सभी संख्याओं को जोड़ेंगे और जोड़ के और जितना भी जो टोटल आएगा उस टोटल को जितनी संख्याएँ हैं 8, इतने से भाग कर देंगे, छप्पन बटे आठ, आंसर 7। उम्मीद करता हूं तुम्हें सवाल आ गया होगा। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। 11 और 9 20 और 10 30, 30 और 10 40, 40 और 10 50, 50 और 13 तिरसठ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 से इसको भाग करेंगे तो औसत आया 7, सी सही उत्तर। सभी संख्याओं को जोड़ेंगे, सभी संख्याओं को जोड़ के और 9 संख्याएँ 9 से भाग करेंगे तो औसत हो गया 7। बहुत बढ़िया। अब हम यहां पर देखें 15 और 5 20 और 10 30, 30 और 18 कर लेते हैं, 30 और 18 48, 48 और 4 52, 52 और 8 60 और 4 64। 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 से भाग करेंगे औसत 8, डी सही उत्तर। मोहित अंबाला कैंट, आराम करो अब, आराम, जो पढ़ लिया जो आता है बिल्कुल आराम करो। दो चार बार ओम का जो है जाप करो, ऐसे ओम ऐसे करो। एक आधे दोस्त के पास फोन मिला लो, पढ़ाई की बातें ना करो, आराम करो जिसका कल पेपर है, टेंशन ना लो बिल्कुल भी।
पंद्रह और पाँच बीस और दस तीस। तीस और दस चालीस। चालीस और बीस साठ। साठ और बारह बहत्तर। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ। नौ से भाग करेंगे औसत आठ, बी सही उत्तर। मेरी तबीयत खराब नहीं है, बिल्कुल फिट है मेरी तबीयत। आप लोगों का इतना प्यार रहता, मेरी तबीयत क्यों खराब होगी? तेरह और पंद्रह अट्ठाईस। अट्ठाईस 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 और सात पैंतीस। पैंतीस और पाँच चालीस और दस पचास। पचास और तेरह तिरसठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। सात से भाग करेंगे, आंसर नौ। ए सही उत्तर है। सभी संख्याओं को जोड़ेंगे और कितनी संख्याएँ उतने से भाग कर देंगे, एवरेज आ जाएगा। नौ और ग्यारह बीस और तेरह तैतीस और दस तिरतालीस और पाँच अड़तालीस और दस अठावन और सात पैंसठ और दस पचहत्तर और नौ चौरासी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह छह से भाग करेंगे, औसत आया चौदह। यहाँ एक शॉर्टकट है, इसमें दो का अंतर, देखो दो का अंतर, फिर दो का अंतर, फिर दो का अंतर, फिर दो का अंतर, फिर दो का अंतर, सारों में से दो दो का अंतर है। इससे इसको काटेंगे, इससे इसको काटेंगे, इनका जो है इनके बीच में रह गया चौदह। सही उत्तर सी। जब संख्याओं के बीच में अंतर बराबर हो तो कम और ज्यादा इस प्रकार से करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं यह सवाल तुम्हें सही समझ में आ गया होगा। बहुत बढ़िया। ये दो कम, फिर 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 दो कम, दो दो कम करेंगे। जब अंतर बराबर हो, तीन इधर काट दो, तीन इधर काट दो, बीच में संख्या दो और जीरो रह गई तो इनके बीच में है एक, तो इसका ए उत्तर है एक। अंतर बराबर होने के केस में दो उधर, दो उधर, दो उधर, दो उधर, ऐसे बीच में जो भी रहेगा वही। इसमें पहला है नौ और आखिरी है उन्नीस। नौ और उन्नीस पहले और आखिरी को जब अंतर बराबर हो ना बीच में तो पहले और आखिरी को जोड़ेंगे, उन्नीस और नौ अट्ठाईस बटे दो करेंगे तो चौदह। ये तरीका भी होता है। इसमें सबसे छोटा है, सबसे बड़ा है आठ और सबसे छोटा है माइनस छह, इनको जोड़ेंगे आठ माइनस छह दो आएगा, बटे दो करेंगे तो एक आएगा। एक ही इस सवाल का उत्तर है। आगे बढ़ेंगे, तीन इधर काट दो, तीन इधर काट दो, बीच में बच गया तीस। आठवां सवाल ए उत्तर। प्रियंका यादव, मेरा भी मैसेज पढ़ लीजिए डियर सर। ले बेटा तेरा भी पढ़ दिया। आगे बढ़ेंगे भाई, फिर से वही इधर से इधर, चालीस इस सवाल का सही उत्तर है डी। बहुत बढ़िया। बीस बीस का अंतर है, तीन इधर काट दो, तीन इधर काट दो, अस्सी सही उत्तर है ए।
तीन के प्रथम पाँच गुणज, तीन के गुणज हैं, पहला तीन, फिर छह, फिर नौ, फिर बारह, फिर पंद्रह। एवरेज करेंगे, दो इधर कटा, दो इधर कटा, नौ सही उत्तर है, बी सही उत्तर। आगे बढ़ेंगे, नौ के प्रथम नौ गुणजों का औसत, तो नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, चौवन, तिरसठ, बहत्तर, इक्यासी, दो इधर काटो, दो इधर काटो, फिर दो इधर काटो, दो इधर काटो, पैंतालीस बी सही उत्तर है। सत्रह के प्रथम सात गुणजों का औसत, सत्रह, चौंतीस, इक्यावन, अड़सठ, तीन इधर रह जाएँगे, तीन इधर रह जाएँगे और एक ही अड़सठ है तो सात हो जाएँगे, अड़सठ डी सही उत्तर है। एक्स, एक्स प्लस टू दो काट दिए, एक्स प्लस छह और एक्स प्लस आठ दो काट दिए, एक्स प्लस चार औसत हो जाएगा। हर एक में दो दो का अंतर है, हर बार दो दो जुड़ रहे हैं, दो दो जुड़ते जाएँगे, आगे बढ़ता जाएगा। उम्मीद करता हूं सबको आ गया होगा। छह और आठ चौदह, चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस और नौ तीस, तीस पांच पैंतीस, पैंतीस चार उनतालीस। इन सभी संख्याओं का जोड़ है उनतालीस, उनतालीस में जोड़े एक्स, तो इसको भाग करें सात से, सात संख्या है ना, सात से भाग करें, उत्तर आया सात। देखो मैंने सभी संख्याएँ जो जो दी, छह और आठ चौदह और सात इक्कीस और नौ तीस और पांच पैंतीस और चार उनतालीस और एक्स, उनतालीस जमा एक्स, ये सात संख्याएँ हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात से भाग किया, औसत आया सात, इस सात को इधर गुणा कर देंगे, उनतालीस जमा एक्स बराबर उनचास, तो एक्स बराबर दस, शक्ल से ही दस दिख रहा है देखो। अब मैं उम्मीद करता हूं तुम्हें सवाल आ गया होगा समझ में। आगे बढ़ेंगे, छह और आठ चौदह और सात इक्कीस और नौ तीस और पांच पैंतीस, पैंतीस और चार उनतालीस, उनतालीस और पांच चवालीस, चवालीस जमा एक्स, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ बटे आठ, औसत आठ। भाई सभी संख्याओं का जोड़ है, कितनी संख्याएँ हैं, इधर करेंगे तो ये तो ये चवालीस जमा एक्स बराबर चौसठ, तो एक्स बराबर बीस। अब मैं उम्मीद करता हूं ये सवाल तुम्हें समझ में आ गया होगा। नील नितिन मुकेश सर मेरा भी बता दो प्लीज, क्या बताऊं तेरा। यहां पर हम बात करें कितनी संख्याएँ हैं, आठ, औसत आठ, टोटल चौसठ, बाकियों का टोटल चवालीस, तो जो वो संख्या एक्स बच गई वो बीस। इतना करना पड़ता है। ये सवाल सही है, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह छह संख्याओं का औसत बारह, टोटल बहत्तर। सोलह और आठ चौबीस चौबीस और सात इकतीस इकतीस में दस जोड़ेंगे इकतालीस, चार जोड़ेंगे पैंतालीस, फिर दस जोड़ेंगे तो पचपन और एक जोड़ेंगे छप्पन तो छप्पन। इसमें से मैं छप्पन घटा दूँ, सोलह और आठ चौबीस, सात इकतीस, चार पैंतीस, दस चवालीस, ये पैंतालीस, पचपन ही तो आएगा, सत्रह, ए सही उत्तर। चलो भाई, जिनका परसों ग्राम शिव का पेपर है ना, कल देखना ही मत कुछ भी, टेंशन ना लो ज़्यादा। बोलो। गुड इवनिंग मैं क्लास पढ़ा रहा हूँ, तेरी ये ज़्यादा हो चुकी है मैडम। क्लास खत्म होने के बाद कर लेना, तू पढ़ा क्यों नहीं करती? तेरा फ़ोन खराब हुआ पड़ा है। हे भगवान, तो भाई साहब के कान खींचना नया दिलवाएगा। ठीक, बोलो। ओ भाई मेरा एनटीपीसी का एग्ज़ाम है, मेरा कल एग्ज़ाम है, कल इवनिंग में है मेरा, तो एग्ज़ाम तो आएँगे ना। आराम से एग्ज़ाम क्यों नहीं देते तुम, टेंशन क्यों ले रहे हो? तुम्हारे से ज़्यादा कौन पढ़ा हुआ है? जितने लोग ऐप पे शुरुआत से पढ़े हैं तो इतने से ज़्यादा कौन पढ़ा मुझे बताओ। जो लोग आईसीएस सेंटर में पढ़े तो हर रोज पाँच चार घंटे पढ़े हो भाई तुम, और घर पे जाके ऐप पे पढ़े हो, बताओ कौन रह गया? बोलो। प्रणाम। चलो करवा रहे। सोलह और चौदह तीस, तीस और पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस और ग्यारह छप्पन, छप्पन जमा एक्स और बटे एक दो तीन चार पाँच छह बराबर बारह, तो बारह छिक बहत्तर, छप्पन जमा एक्स बराबर बहत्तर, एक्स बराबर सोलह। सी सही उत्तर है भाई, ये गड़बड़ हो गई थी। बोलो बोलो बोलो। बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म हम्म तो तू बैठ के पढ़ा कर, हाथ में पेन लेके सवाल किया कर, फिर ठीक हो जाएगा।
ऐसे होता है और जवान बच्चों में ये भावनाएँ होती हैं, इसमें दिक्कत नहीं है। कुछ नहीं, बस बस तू पढ़ता रहा, अगर बस पढ़ता रहा ऐसे ही। एक आधी बार ऐसे भूल जाए, भटक जाए, इधर उधर चला जाए तो दोबारा फिर पढ़ना चालू कर दे, इसमें क्या दिक्कत। हम्म हम्म ऐसे बोल सकते जो मज़ाक उड़ाते हैं तेरा। चलो कोई बात नहीं, अब जो है अभी क्लास पढ़ा रहा हूँ मैं, फिर और बात बाद में करेंगे। सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है तो ये बीस बीच में आएगा औसत। एक कम करेंगे तो उन्नीस, इक्कीस, एक और कम अठारह, बाईस, सत्रह, तेईस। तीन इधर कटेगा, तीन इधर कटेगा तो ये औसत बीस आएगा। बीस बीच में होता है, ऐसे औसत आएगा तो क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है, सात है। अगर तीन होती तो उन्नीस, बीस, इक्कीस करते, पाँच होती तो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस करते, सात है तो सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। इनमें से बड़ी संख्या क्या है तो तेईस सही उत्तर है सी। उम्मीद करता हूँ सबको आ गया होगा। पाँच क्रमागत संख्याओं का औसत सत्ताईस है तो सत्ताईस, एक कम छब्बीस, एक ज़्यादा अट्ठाईस, एक और कम पच्चीस, एक और ज़्यादा उनतीस, सत्ताईस, बी सही उत्तर है। दस संख्याओं का औसत बारह है। दस संख्याएँ हैं, इनका औसत बारह है, हर एक में तीन जोड़ा जाए। भाई अब दस संख्याएँ हैं, दस संख्याओं में तीन तीन जोड़ा जाए तो टोटल मिलाकर के तीस जुड़ेगा। तो 120 था, दस संख्याओं का औसत बारह है, टोटल 120 है। टोटल 120 30 और जुड़ेगा तो 150 हो जाएगा। तो 10 संख्याओं का औसत टोटल 150 होगा तो 150 बटे दस, पंद्रह हो जाएगा। पूरे चैप्टर में एकमात्र एक बात आएगी पूरे चैप्टर में, क्या संख्याएँ कितनी है, औसत कितना है, टोटल कितना हो जाएगा। तो 10 संख्याएँ हैं, औसत 12 है, टोटल 120। हर एक संख्या में तीन जोड़ा गया तो 30 हो जाएगा। बी 120 में 30 जोड़ा तो 150, 150 10 संख्याओं का जोड़ है तो इसको 10 से भाग करेंगे, 0 से 0 कटेगा, औसत 15। इस सवाल को 12 औसत था, प्रत्येक में तीन जोड़ा, प्रत्येक में जितना जुड़ेगा औसत में उतना जुड़ जाएगा। अगर घटाएँगे तो घटा देगा और जोड़ेंगे तो जोड़ेगा, गुणा करेंगे तो गुणा करेगा। चैप्टर तीन कंप्लीट करवा दिया भाई कल, कल तू आया नहीं होगा, नहाया नहीं था ना तू कल। 19 गलत हो गया है। पाँच क्रमागत संख्याओं का औसत 27 है, गलत कैसे हुआ भाई?
अच्छा बड़ी संख्या चाहिए, बड़ी संख्या उनतीस है। डी सही उत्तर। बोलो। हाँ हाँ कर दिया कर दिया, कर दस संख्याओं का औसत बारह है, तीन जुड़ेगा तो पंद्रह हो जाएगा आंसर। ए, इक्कीसवां सवाल। दस संख्याओं का औसत बीस है, प्रत्येक संख्या में से पाँच घटाया जाए तो हम औसत में से पाँच घटाएँगे, नया औसत पंद्रह हो जाएगा। जो हर एक चीज़ के साथ होगा वही औसत के साथ होगा। बीस संख्याओं का औसत पच्चीस है, छह से गुणा किया जाए तो पच्चीस ठीक डेढ़ सौ, डी सही उत्तर है। बीस संख्याओं का औसत पचास है, प्रत्येक संख्या को पाँच से भाग किया जाए, पचास बटे पाँच करेंगे तो दस, ए सही उत्तर। सोलह संख्याओं का औसत बासठ है, प्रत्येक में तीन जोड़ा जाए तो बासठ में तीन जोड़ेंगे पैंसठ, ए सही उत्तर। चालीस संख्याओं का औसत पैंतीस है, प्रत्येक में से पंद्रह घटाया जाए, हर एक में जो है जो कुछ भी जोड़ा जाएगा तो औसत में वो जुड़ेगा, घटाया जाए तो घटेगा, गुणा किया जाए तो गुणा किया जाएगा और भाग किया जाए तो भाग किया जाएगा। औसत पैंतीस है, पंद्रह घटाया जाए, पैंतीस माइनस पंद्रह बीस, सी सही उत्तर है। पचास संख्याओं का औसत पच्चीस है, प्रत्येक संख्या को तीन से गुणा किया जाए तो पच्चीस या पचहत्तर। एक सौ बीस संख्याओं का औसत डेढ़ सौ है, प्रत्येक संख्या को पंद्रह से भाग किया जाए तो नया औसत दस हो जाएगा, डेढ़ सौ को दस पंद्रह से भाग करेंगे दस उत्तर। बीस विद्यार्थियों का औसत चालीस है, टोटल आठ सौ। तीस विद्यार्थियों का औसत पचास है, टोटल पंद्रह सौ। कुल संख्याएँ हो गई पचास, कुल औसत टोटल हो गया तेईस सौ। अब तेईस सौ बटा पचास करेंगे तो छियालीस सही उत्तर है, ज़ीरो से ज़ीरो कटा, पाँच से कटेगा छियालीस सही उत्तर, डी सही उत्तर है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन। हर सवाल में हम लोगों को एकमात्र करना संख्याएँ कितनी, औसत कितना, टोटल कितना। संख्याएँ कितनी, औसत कितना, टोटल कितना। तो सब टोटल कितना, सारा टोटल तेईस सौ, सारी संख्याएँ पचास, पचास संख्याओं का टोटल तेईस सौ है तो बटे पचास करेंगे छियालीस सही उत्तर है, डी। पचास विद्यार्थियों का औसत तैंतीस है तो टोटल करेंगे यहाँ सोलह सौ पचास। दूसरे वर्ग के साठ विद्यार्थियों का औसत चवालीस है तो यहाँ ज़ीरो आएगा, चार छह चौबीस और ये छब्बीस। अब ये टोटल जोड़ेंगे तो ये आएगा ज़ीरो और ये आएगा भाई नौ और ये आएगा कितना, दो और ये आएगा चार, और ये कुल संख्याएँ हो गई 110। इसको 110 से भाग करेंगे। ये सही सवाल नहीं, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। <clears throat> पचास गुना तैतीस करेंगे तो सोलह सौ पचास, साठ गुना चवालीस करेंगे तो बिल्कुल सही है। जोड़ेंगे तो इतना आगे इससे भाग करेंगे। अब ये भाग करेंगे, इस कट गया। अब ग्यारह तिया तैतीस, <clears throat> तीन बच गया, फिर ग्यारह तिया तैतीस, ये आना चाहिए। तो कुछ ना कुछ यहाँ पर चूक है इस सवाल में। ये क्लास में ठीक नहीं करवा था, फिर ये तो नहीं है ठीक।
ऐसे ही नहीं, चेंज करवाना चाहिए था ना। ना भाई, चेंज हो गया था तो सही होता। हाँ इसको लिखो ट्वेंटी नाइन नंबर को चेंज करेंगे। एक्स संख्याओं का औसत वाई है तो ऐसे सवालों में हमें ट्रिक आनी चाहिए। एक्स संख्याओं का औसत वाई तो टोटल हो गया एक्स वाई। जैसे कितने सवालों में किया हमने, कितनी संख्याएँ कितना औसत तो गुणा करेंगे कितना टोटल। वाई संख्याओं का औसत एक्स है तो टोटल हो गया फिर से एक्स वाई। तो सभी संख्याओं का जो जोड़ हो गया ये हो गया एक्स प्लस वाई, और यहाँ जोड़ हो गया टू एक्स वाई, तो सबका औसत two x y upon x plus y, ये सही उत्तर होगा। Two x y upon x plus y. बोलो थर्टी नाइन कैसे आएगा? हाँ नौ आएगा, नौ बचेगा। ग्यारह तिया तैतीस, नौ बचेगा। हाँ बिल्कुल सही है, थर्टी नाइन उत्तर है, सही उत्तर है। मेरे अंदर बुढ़ापे के लक्षण सारे आ गए, बिल्कुल सही है, थर्टी नाइन ही आएगा। हाँ यहाँ भाग गलत कर दिया मैंने, चार सौ उनतीस बटे ग्यारह, तो ग्यारह तिया तैतीस, नौ बचेगा, मैंने तीन बचा दिया पता नहीं क्यों, फिर ग्यारह निन्यानवे, सही उत्तर। एक्स संख्याओं का औसत वाई स्क्वायर है, एक्स संख्याओं का औसत वाई स्क्वायर है तो टोटल हो जाएगा भाई एक्स वाई स्क्वायर, इनकी गुणा। वाई संख्याओं का औसत एक्स स्क्वायर है तो टोटल हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई। अब इनका जोड़ करेंगे ना तो यहाँ से एक्स वाई कॉमन आएगा, X Y common, X Y, यहाँ आएगा एक्स प्लस वाई, और यहाँ इनका जोड़ करेंगे तो आएगा X plus Y, X plus Y से एक्स प्लस वाई कट गया, एक्स वाई बचेगा इनका औसत, बी सही उत्तर। 25 संख्याओं का औसत 40 है, टोटल हो गया 1000। 15 स्टूडेंट का औसत 30 है तो टोटल हो गया 450। अब संख्याएँ बच गई 10, अब यहां संख्याएँ बच गई 550। अब 25 विद्यार्थियों का औसत 40, टोटल 1000। 15 विद्यार्थियों का औसत 30, टोटल 450, संख्याएँ बची 10, यहां टोटल बचा 55, तो इसको 10 से भाग करेंगे, ये ऐसे कटेगा तो नया औसत आ गया 55। 25 में से 15 गया 10, 1000 में से 450 गया 550, 10 संख्याओं का टोटल 550, औसत 55। 40 विद्यार्थियों का औसत अंक 40 है, 40 विद्यार्थियों का औसत 40, टोटल 1600। उनमें से 25, इनमें से 25 गए तो 15 बचे, का औसत 46 है, 46, तो 25 सिक्का डेढ़ सौ, पच्चीस चौक सौ और पंद्रह एक सौ पंद्रह, तो जो बाकी बचा वो जीरो, ये पांच और ये चार, पंद्रह संख्याओं का टोटल 450, इसको 15 से भाग करेंगे तो 30 औसत आएगा, तो जो बाकी लोग बच गए उनका औसत 30 है।
Average of seven numbers is nine, सात संख्याओं का औसत नौ है तो टोटल तिरसठ है। तीन नई संख्याएँ जोड़ दी जाएँ, if three new numbers are added आएगा ना, तो ये दस नंबर हो गए, औसत दस, टोटल हो गया सौ। बहुत बढ़िया। जो संख्याएँ बढ़ी वो थी तीन और जो टोटल बढ़ा वो बढ़ गया सैंतीस, तो सैंतीस बटा तीन करेंगे, बारह सही एक बटा तीन परसेंट, बी सही उत्तर। नौ संख्याओं का औसत बारह है, टोटल एक सौ आठ, तीन नई संख्याएँ जोड़ी गई तो बारह संख्याएँ हो गई, का औसत पंद्रह हो जाता है, तो पंद्रह गुणा बारह हो गया एक सौ अस्सी, बढ़ा कितना बहत्तर, कितने पर तीन पर, तो नई संख्याएँ जो जोड़ी गई उनका औसत है चौबीस, बी सही उत्तर। किसी व्यक्ति का प्रथम चार महीनों का औसत खर्च एक हजार रुपए है, तो चार महीने का औसत खर्च है एक हजार रुपए, तो टोटल हो गया चार हजार रुपए। हर सवाल में कितनी संख्या, कितना औसत, कितना टोटल, यही लिखना है बस। आठ महीनों का टोटल पंद्रह सौ है, टोटल हो गया बारह हजार, तो कुल हो गया सोलह हजार और महीने हो गए बारह, सोलह हजार रुपए उसने किए खर्च और चौदह सौ रुपए उसने बचाए, तो कुल मिलाकर के चौदह सौ और सोलह हजार, सत्रह हजार चार सौ रुपए उसने पूरे साल में कमाए। बटे करेंगे बारह औसत के लिए, बारह एकम बारह, पांच चौवन बनेगा, बारह चौक अड़तालीस, छह बचेगा साठ, बारह पंजे साठ और ये जीरो, तो कुल मिलाकर के चौदह सौ पचास रुपए पूरे साल की पर मंथ की एवरेज इनकम उसकी थी। बहुत बढ़िया। पांच महीनों का औसत खर्च तीन हजार रुपए, तो टोटल हो गया पंद्रह सौ, पंद्रह हजार। सात महीनों का औसत खर्च पैंतालीस सौ रुपए, तो टोटल हो गया जीरो जीरो और पांच सते पैंतीस, ये सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस। अब उसने तेरह हजार पांच सौ रुपए बचा भी रखे हैं, तो कुल मिलाकर के उसने जीरो जीरो एक, ये छह और एक सात और तीन दस, एक दो और तीन पांच और एक छह, इतने रुपए उसने अर्न किए। बारह से भाग ये होगा ही नहीं, अब मैंने गलत कर दिया फिर से। तीन हजार पांच महीने के हिसाब से तो पंद्रह हजार रुपए और सात महीने के पैंतालीस सौ के हिसाब से जीरो जीरो, सात पंजे पैंतीस का पांच, सात सौ अट्ठाईस और तीन इकतीस और तेरह हजार पांच सौ रुपए उसने बचाए, तो ये जीरो, ये जीरो, ये एक, दो और तीन पांच और पांच दस, दो और तीन पांच और एक छह, इसको बारह से भाग करूंगा मैं तो ये बारह पंजे साठ, कौन सी, वाह भाई वाह, तो बिल्कुल बुढ़ापा आ गया अब तो। ए सही उत्तर है। चलिए भाई, Nisha Rani two one five zero multi है, सौ नहीं आएगा, बिल्कुल सही है, ऐड गलत कर दिया। चलो बहुत बढ़िया। तीन सेक्शन है, पहले सेक्शन में विद्यार्थी तीस, अगले में चालीस और उससे अगले में पचास। इन सेक्शनों में रसायन में प्राप्त औसत है चालीस, पहले में औसत चालीस, अगले में पैंतालीस, उससे अगले में पचास। तीस और चालीस की गुणा करें तो बारह सौ, चालीस और पैंतालीस की गुणा करें तो अठारह सौ, और पचास और पचास की गुणा करें तो पच्चीस सौ। इन सभी का जोड़ करेंगे तो ये हो गया जीरो, ये जीरो, ये तीन हजार और पच्चीस सौ पचपन सौ हो गया। और इन सबको जोड़ेंगे तो ये नब्बे, एक सौ बीस अपॉन वन ट्वेंटी। फिर गड़बड़ हो गई क्या? तीस गुना चालीस, बारह सौ चालीस गुना पैंतालीस, अठारह सौ पचास गुना पचास, पच्चीस सौ, ये तीन हजार हो गया, ये पचपन सौ हो गया, सही है। और वो एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस से भाग करेंगे, अब बारह से भाग होगा तो ये बारह चौक अड़तालीस, साठ थे ना यार, बोला ठीक है अभी तो। ये तीन हजार हो गया, तीन हजार हो गया, तीन हजार वो ये छह हजार हो गया, छह हजार को एक सौ बीस से भाग करेंगे, एक सौ बीस से भाग करेंगे तो ये पचास हो गया। मैं भी कहूँ तो उत्तर तो सही आता था इसका तो। चलो बहुत अच्छी बात है। अब आराम कर लेना कल, वरना मेरी तरह गलती करोगे। पेपर में गलती क्यों होती है? पहले उससे दस पंद्रह दिन पहले ऐसे इतना पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ते हैं। मैं तो सुबह लग गया था, सुबह से शाम तक करते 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 थकान का लेवल इतना है। चलो कोई बात नहीं, थोड़ी देर आराम करके अगली क्लास तब लूंगा, दस मिनट का रेस्ट लेकर के। चालीस संख्याओं का औसत पचास, पैंतीस संख्याओं का औसत साठ, पचपन संख्याओं का औसत ना बयालीस संख्याओं का औसत पचपन, पैंतालीस का पचपन और बयालीस का पैंतालीस। चालीस का औसत पचास, पैंतीस का साठ, पैंतालीस का पचपन और बयालीस का पैंतालीस। अब ये गुणा करेंगे तो दो हजार, ये गुणा करेंगे तो कितना इक्कीस सौ, ये गुणा करेंगे तो कितना हो गया चौबीस सौ पचहत्तर, और ये गुणा करेंगे तो अठारह सौ नब्बे। इनको जोड़ेंगे तो बोलो क्या दिक्कत आई थर्टी एट में? ये सारे टोटल ऐड कर लिए छह हजार हो गए, और ये टोटल स्टूडेंट है एक सौ बीस, छह हजार को एक सौ बीस से भाग किया तो पचास उत्तर आ गया। और तो अब इनको जोड़ेंगे भाई, आया पाँच, नौ और सात सोलह का छह, एक हासिल बचा दो और चार छह छह और आठ चौदह का चार, एक बचा ये आठ। इसके बटे करेंगे पैंतालीस, पैंतीस, चालीस और चालीस, एक सौ बीस और चालीस, एक सौ साठ और दो, एक सौ बासठ, एक सौ बासठ से इसको भाग करेंगे। एक सौ बासठ वैसे यहाँ पर एक जगह पर है, बिना भाग के दिख रहा है, आंसर बन जाएगा। फिर भी चौरासी पैंसठ, इसको एक सौ पैंसठ से भाग करें, एक सौ बासठ से, एक सौ बासठ पाँच पर जाएगा, पाँच दूनी दस, सोलह पंचासी और एक इक्यासी, तो ये छह, ये तीन, ये पाँच, सोलह दूनी बत्तीस, दो दूनी चार, सोलह दूनी बत्तीस, एक चार। अब यहाँ पर दशमलव लेना पड़ेगा, यहाँ पर दशमलव लेना पड़ेगा, अब जीरो लेंगे तो ये इकतालीस ही तो बच गया, तो ये बावन सही इकतालीस बटे एक सौ बासठ, इतना ही लिख रखा है, नहीं तो आगे फिर इसमें आगे ऐसे दशमलव आ जाता। ए सही उत्तर बावन सही इकतालीस बटे एक सौ बासठ ए। यहाँ पर चार क्लास एक दो तीन चार, चालीस बच्चों का औसत पचास, पैंतीस का साठ, पैंतालीस का पचपन और बयालीस का पैंतालीस। इसमें टोटल इसमें टोटल 2000, इसमें टोटल 2100, इसमें टोटल 2475, इसमें टोटल 1890, ये सब का total total number of students एक सौ बासठ, एक सौ बासठ से इसको भाग करेंगे, पूरा भाग होगा नहीं, एक सौ बासठ नीचे आना चाहिए, ये रहा बस, और कहीं है ही नहीं। बहुत बढ़िया, ये अलग टाइप आ गई है सवालों की, इस टाइप को अगली क्लास में करवाता हूं। मनीष अलीपुर, कुछ सोच रहे, कुछ सोच नहीं रहा ज्यादा कुछ ऐसा, आज इतना ही पढ़ाता हूं, एक क्लास लेता हूं थोड़ी देर में, या ना लूं आज, आज रहने देता हूं। चलो भाई, फिर तो संडे को या मंडे को क्लास लूंगा कल मैं, क्योंकि आगरा, अलीगढ़ और बुलंदशहर आ रहा हूं घूमने, तुम लोग आ सकते हो वहां पर ब्रांच में मिलने के लिए, सभी टीचर्स आएंगे। चलिए, thank you very much.